Hello student, ninth class student, we have discussed in our last video. Last class में हम लोगों ने कंपाउंड के बारे में डिस्कस किया था और उसके टाइप्स के बारे में डिस्कस किया था और साथ ही साथ मैंने मॉलिक्यूल्स के बारे में भी बताया था, मॉलिक्यूल्स के टाइप के बारे में बताए थे। मॉलिक्यूल्स दो टाइप के होते हैं, मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स और मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड की बात की थी। मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, दो मिनट के लिए मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ कि दो या दो से ज़्यादा एटम्स मिलकर के एक मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन करते हैं। When two or more atoms are combined to each other then make a molecule. और इन मॉलिक्यूल्स, ये मॉलिक्यूल जिन एटम से मिलकर बने हैं उन एटम्स के बीच में एक अट्रैक्शन फोर्स होता है। उस अट्रैक्शन फोर्स की वजह से इन मॉल-, ये मॉलिक्यूल्स एक दूसरे को अच्छे तरीके से पकड़े हुए होते हैं। ठीक है, आगे बात की थी हमने मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट की, यानी कि किसी तत्व के मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं जो एक सेम टाइप ऑफ एटम से मिलकर बने होते हैं वो मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स कहलाते हैं, जिसमें हमने ओजोन का एग्जांपल दिया था, ऑक्सीजन का एग्जांपल दिया था हम लोगों ने, और हीलियम है, ऑर्गन है, कई तरीके के मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, जो एक ही तरीके के एटम से मिलकर बने हैं। <clears throat> दूसरा हमने पढ़ा था मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड, जो डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट के एटम से मिलकर बने होते हैं। ठीक है, atoms of different elements can join together, ठीक है, आपस में मिल जाते हैं और एक कंपाउंड का मॉलिक्यूल तैयार करते हैं। जैसे हम बात करते हैं वाटर की बात कर लें, मैथेन की बात करें हम लोग, ठीक है, अमोनिया की बात करें, कई सारे मैंने एग्जाम्पल दिए थे, जैसे वाटर है, अमोनिया है, कार्बन डाइऑक्साइड, इनका रेशियो भी मैंने आपको क्लियर किया था लास्ट क्लास में। आज की जो हमारी क्लास है उसका जो टॉपिक रहेगा हमारा, मैंने कहा था आपसे आयन रहेगा। और आयन की बात करें तो देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आयन कोई भी न्यूट्रल एटम, यानी कि आपको मैंने कॉन्फ़िगरेशन पढ़ाई थी वन से लेकर फोर्टी तक के एलिमेंट्स के बारे में बताया था मैंने आपको, और उन एलिमेंट्स के बारे में ये बताया था कि ये जो एलिमेंट होते हैं वो किससे बने होते हैं। पहली बात आप ये बताएँ कि एलिमेंट जो होते हैं वो क्या होते हैं, मतलब किन से मिलकर बने होते हैं, सेम टाइप ऑफ एटम से मिलकर ये एलिमेंट बने होते हैं। जो आयन होता है वो कोई भी जो न्यूट्रल एटम होता है, न्यूट्रल का मतलब उदासीन कंडीशन में, जैसे हम बाइक चलाते हैं, बाइक में गियर डालते हैं हम लोग, first gear, second gear, third gear, fourth gear, फिर इसे न्यूट्रल कंडीशन में लेकर आते हैं, तो यानी कि वो न्यूट्रल में मतलब बिना गियर के वो चलने लगती है। तो ऐसे ही एटम की पोजीशन होती है, कोई भी एटम न्यूट्रल होता है, पहली जो उसकी कंडीशन होती है वो न्यूट्रल कंडीशन की होती है, ठीक है, न्यूट्रल कंडीशन की होती है।
जब वो न्यूट्रल एटम इलेक्ट्रॉन को रिलीज करता है या इलेक्ट्रॉन को गेन करता है तो वो क्या कहलाता है, वो आवेशित हो जाता है या चार्ज्ड बोल सकते हैं, उसे चार्ज्ड आयन बोल सकते हैं। तो कोई भी न्यूट्रल एटम इलेक्ट्रॉन को रिलीज करेगा या इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा तो आयन का फॉर्मेशन करता है। आयन जो बनता है वो न्यूट्रल एटम के इलेक्ट्रॉन रिलीज करने या इलेक्ट्रॉन गेन करने से ही बनता है। ठीक है, यहां पर आप लोग अंडरलाइन कर सकते हैं, compounds compose of metals and non metals contain charge species. ठीक है, these charge species are known as ion. Ion may consist single charge atom, a group of atoms that have a net charge on them. अब मैं आपको लिखने का तरीका बताता हूं। आप लोग आयन की हेडिंग डाल करके क्या लिखोगे, when an neutral atom, when an neutral atom releases minimum one electron और गेन्ड मिनिमम वन इलेक्ट्रॉन। कोई भी न्यूट्रल एटम मिनिमम एक इलेक्ट्रॉन को रिलीज करे या मिनिमम एक इलेक्ट्रॉन को गेन करे तो वो किसी आयन में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, और किसी न्यूट्रल एटम का आयन बनना वो जरूरी नहीं है कि गेन करे तो ये आयन बने या रिलीज करे, मैं दोनों ही कंडीशन आप लोगों को बता रहा हूं। कोई भी न्यूट्रल एटम रिलीज भी कर सकता है और गेन भी कर सकता है, और मिनिमम वन इलेक्ट्रॉन वो रिलीज कर सकता है या वन इलेक्ट्रॉन गेन कर सकता है, और मिनिमम वन से भी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन वो गेन कर सकता है या रिलीज कर सकता है। ठीक है, जरूरी नहीं है कि मिनिमम वन ही करे, एक से ज़्यादा दो भी वो रिलीज कर सकता है एटम और गेन कर सकता है। तो when an neutral atom releases minimum one electron, ठीक है, मैं यहां पर लिख देता हूं when an neutral atom releases minimum one electron और gain minimum one electron. कोई भी न्यूट्रल एटम मिनिमम एक इलेक्ट्रॉन को रिलीज करे या गेन करे तो वो आयन का फॉर्मेशन करता है और ये बनाएगा आप लोगों के आयन। अब देखिएगा आयन जो होता है वो दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, यानी कि आयन दो पार्ट में डिवाइडेड होता है। एक तो होता है कटायन एक होता है अनायन। ठीक है, आयन जो होता है वो दो पार्ट में डिवाइडेड होता है, एक होता है कटायन और सेकंड होता है अनायन। कटायन क्या होता है? कटायन का मतलब जैसे आपने यहां देखा कैट प्लस आयन, ठीक है, और अनायन का मतलब एन प्लस आयन, ओके। यानी कि कटायन का मतलब होता है जो न्यूट्रल एटम इलेक्ट्रॉन को रिलीज करे, यानी कि कटायन इलेक्ट्रॉन को रिलीज करने पर बनता है, एंड अनायन जो बनता है वो इलेक्ट्रॉन को गेन करने पर बनता है। ध्यान रखना, अगेन रिपीट कर देता हूं, कोई भी न्यूट्रल एटम इलेक्ट्रॉन को रिलीज करता है या गेन करता है तो आयन का फॉर्मेशन करता है। और जो ये आयन होता है ये दो टाइप का होता है, एक तो होता है कटायन एंड सेकंड होता है अनायन। कटायन इलेक्ट्रॉन को रिलीज करने पर बनता है, यानी कि those ions, या बोल सकते हैं when an neutral atom releases minimum one electron then it will make cation, वो कटायन बनाएगा। And when an neutral atom gain minimum one electron so it will make anion, या वो अनायन की कंडीशन तैयार कर देगा। ठीक है, तो ये हो गया कटायन और सेकंड साइड लिखा हुआ अनायन। ठीक है, कटायन इलेक्ट्रॉन को रिलीज करने पर बनता है। इसका सेकंड सेकंड तरीका हम क्या समझ सकते हैं, ये पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन भी होता है, पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन, इसे पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन भी बोला जाता है कटायन को। एंड अनायन इसे नेगेटिवली चार्ज्ड आयन भी बोला जाता है। ध्यान रखना, कटायन को पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन बोलते हैं एंड अनायन को नेगेटिवली चार्ज्ड आयन के नाम से भी जाना जाता है। सिंबल में कुछ नहीं है, ठीक है, ये आप लोग समझ जाओगे। तो चलते हैं आगे बढ़ते हैं। देखिए यहां पर आप लोग अंडरलाइन भी कर सकते हैं, अंडरलाइन कर लीजिएगा। An anion can be negatively or positively charged. A negatively charged ion is called anion and the positively charged ion is called cation. ठीक है, और जैसे सोडियम क्लोराइड की हम पोजीशन देखें NaCl की, तो इसमें भी दो पार्ट में ये डिवाइड होता है, एक होता है Na plus, okay, एक होता है Cl minus, एक होता है पॉजिटिवली चार्ज, एक होता है नेगेटिवली चार्ज। ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन को रिलीज करने पर बनता है, इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा और ये इलेक्ट्रॉन्स गेन करेगा। ओके, और वो कैसे कर सकते हैं इसको आगे इसका डिस्क्रिप्शन भी मैं बता देता हूँ। ये न्यूक्लियस होता है, मैंने इलेक्ट्रॉन्स फिल करने का ऑर्डर आपको बताया था। ये फर्स्ट शेल होती है, देन सेकंड शेल, ठीक है। और एक सेकेंड, ये न्यूक्लियस हो गया, first shell, second shell and third shell. तो ये तीन शेल होती है। इसका सोडियम का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है 11 होता है, यानी कि two comma eight comma one. तो फर्स्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन, सेकंड शेल में eight electron and third shell में वन इलेक्ट्रॉन। अब वन इलेक्ट्रॉन जो इसके थर्ड शेल में, न्यूलैंड के ऑक्टेव लॉ से ये बताया जा सकता है, या एक साइंटिस्ट आया था अलेक्जेंडर न्यूलैंड, उसने ये अपना ऑक्टेव लॉ दिया था। According to his octave law, उसके ऑक्टेव लॉ के अकॉर्डिंग ये बताया जाता है कि कोई भी न्यूट्रल एटम इलेक्ट्रॉन को रिलीज कर दे, चाहे वो इलेक्ट्रॉन को गेन करे, तो उसे अपने आउटर मोस्ट शेल, ये इसका आउटर मोस्ट शेल होता है, आउटर मोस्ट शेल होती है, अपने आउटर मोस्ट शेल में उसे एट इलेक्ट्रॉन कंप्लीट करने हैं। मुझे बताइए सोडियम के आउटर मोस्ट शेल में कितने कितने इलेक्ट्रॉन है? वन है। इसको करने कितने? एट इलेक्ट्रॉन, तो इसे कितने गेन करने पड़ेंगे? सेवन इलेक्ट्रॉन, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन तो पहले से है, सेवन इलेक्ट्रॉन इसे गेन करने हैं, तो टोटल इसे एट इलेक्ट्रॉन करने हैं। बट दूसरी कंडीशन भी है, जरूरी नहीं है वो गेन करे इलेक्ट्रॉन, रिलीज भी कर सकता है। तो यानी कि मेरे को ये चीज बताइए, डेली लाइफ में भी या रूटीन की बात करें तो हम ऐसा वर्क करते हैं, कैसा वर्क करते हैं जिसमें हमारी एनर्जी एफिशिएंसी कम खर्च हो, या बोल सकते हैं वर्क भी पूरा हो और हमारा फिजिकली स्टेमिना भी कम ही डाउन हो। तो वही वाली बात है, यहाँ पर काम वो किया जाएगा जो इलेक्ट्रॉन को एट इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो बट एनर्जी कम लगे, तो एक इलेक्ट्रॉन को यहाँ निकाल दिया जाता है, तो इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो वो बनेगा पॉजिटिवली चार्ज्ड। और जब वो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा Cl के केस में, क्लोराइड के में, तो ये वही nucleus first shell, second shell and third shell. First shell में दो इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसका 17, तो two comma eight comma seven. Second shell में eight electron and third shell में सेवन इलेक्ट्रॉन, तो सेवन इलेक्ट्रॉन है। अब उसे करने हैं एट, तो ये सोडियम का जो वन इलेक्ट्रॉन रिलीज होगा वो क्लोरीन का सेवन इलेक्ट्रॉन इसे गेन कर लेंगे। तो इस तरीके से ये आयन का फॉर्मेशन करते हैं और सोडियम बन जाएगा सोडियम कटायन, ये कटायन कहलाएगा और ये, ये बन जाएगा क्लोरीन अनायन। ओके, तो एक तो हो गया कटायन और सेकंड हो गया अनायन।
आगे की तरफ चलते हैं, कई सारे आप एग्जाम्पल हैं इसमें, ठीक है। बात करें कैल्शियम ऑक्साइड की, तो कैल्शियम ऑक्साइड का फॉर्मूला सी ए ओ, ठीक है, ये कैल्शियम इसको अलग कर देते हैं और ऑक्सीजन, कैल्शियम 40 इसका एटॉमिक मास होता है, ऑक्सीजन का बात करें 16 होता है। अगर इन्हें सिंपल किया जाए तो 10 रेशियो 4 में, यानी कि 5 रेशियो 2 में ये निकल के आता है, जो यहाँ पर मैच करता है। तो यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड के केस में देखें, ठीक है, ये एक आयनिक कंपाउंड होता है, एक इसमें कटायन अनायन का कॉम्बिनेशन होता है। रेशियो मास के हिसाब से देखिए 5 रेशियो 2 में। आगे सोडियम क्लोराइड है, सोडियम क्लोराइड में NaCl में अगर रेशियो देखें सोडियम का और ये है Cl minus, तो सोडियम होता है, इसका एटॉमिक मास होता है 23 और Cl का जो एटॉमिक मास होगा वो होता है 35.5। तो रेशियो निकल के आया 23 रेशियो 23 रेशियो 35.5। आगे की तरफ चलेंगे, केमिकल फॉर्मूले की तरफ बात करेंगे हम। केमिकल फॉर्मूले के लिए केमिकल फॉर्मूला होता क्या है, यानी कि रासायनिक जो सूत्र होते हैं, कोई भी कंपोजिशन होता है, यानी कोई भी संयोजन जो होता है कंपोजिशन, उसको एक सिंबलिक रिप्रेजेंटेशन करना, किसी भी कंपोजिशन का एक सिंबलिक रिप्रेजेंटेशन करना, ठीक है। और किसी कंपाउंड का जो केमिकल फॉर्मूला होता है, the chemical formula of compound, ठीक है, इज ए सिंबलिक रिप्रेजेंटेशन। किसी भी कंपाउंड का केमिकल फॉर्मूला उसके कंपोजिशन का एक सिंबल की फॉर्म में रिप्रेजेंटेशन होता है। अंडरलाइन कीजिएगा, the chemical formula of a compound is a symbolic representation of its composition, ठीक है, उसके कंपोजिशन का एक सिंबलिक रिप्रेजेंटेशन होता है। और <clears throat> आगे चलकर मैं आपको कई सारे इसमें फॉर्मूले भी बताऊंगा, ठीक है, किस तरीके से हम monovalent cation, bivalent cation, trivalent cation को, मोनोवैलेंट अनायन है, बाइवेलेंट अनायन है, ट्राइवेलेंट अनायन को आपस में कंबाइंड करके एक केमिकल फॉर्मूला तैयार करेंगे। और इसमें एक टॉपिक भी आता है वैलेंसी, उसे आप नोट कर लीजिएगा, इसमें दे नहीं रखा है। वैलेंसी क्या होती है? The numbers of electron present in the outermost shell of a atom. The ये जो टॉपिक है वो आप केमिकल फॉर्मूला जो टॉपिक पढ़ेंगे उससे पहले लिख सकते हैं वैलेंसी। और वैसे मैंने जब क्लास स्टार्ट हुई थी हमारी तो फर्स्ट टाइम ही मैं भी डिस्कस किया था मैंने वैलेंसी के बारे में। The numbers of electron, the numbers of electron present in a Outermost shell of an atom. Valency क्या होती है? The numbers of electron present, the numbers of electron present in a outermost shell of a, of an atom. किसी परमाणु का, किसी एटम का आउटर मोस्ट शेल कौन सी होती है? आउटर मोस्ट सबसे बाहर की होती है, ठीक है। अब किसी एटम में यदि दो शेल है तो जाहिर सी बात है कि सेकंड वाली शेल ही उसकी आउटर मोस्ट होगी, और किसी एटम में यदि तीन शेल है, फोर शेल्स हैं, तो उसकी फोर्थ नंबर की शेल ही आउटर मोस्ट होगी। तो मैं सबसे बाहर की शेल की बात कर रहा हूँ। किसी एटम की सबसे बाहर की शेल में जितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो उसकी वैलेंसी को शो करता है। और दूसरी डेफिनेशन भी इसकी होती है, द कंबाइनिंग पावर या the combining capacity of an element is called its valency. कोई एलिमेंट जब किसी दूसरे एलिमेंट से या कोई एटम दूसरे एटम से जब कंबाइंड होता है तो कितनी वैलेंसी, कितने कंबाइनिंग कैपेसिटी के साथ वो जुड़ता है, टू के साथ, थ्री के साथ, वन के साथ, जितनी कैपेसिटी के साथ वो उसके कॉम्बिनेशन होगा वही उसकी वैलेंसी कहलाएगी, ठीक है। जैसे सोडियम का एटॉमिक नंबर 11 होता है और 281 इसका आउटर मोस्ट शेल में वन इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब मैंने कहा था वन इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है ये, तो आउटर मोस्ट शेल में वन इलेक्ट्रॉन इसको रिलीज करता है ये, तो यानी कि जितने इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है उतना ही हम सोडियम के ऊपर लिख देते हैं, तो प्लस का वन, तो इसकी वैलेंसी प्लस वन होती है, ठीक है। क्लोरीन के केस में देखें इसका एटॉमिक नंबर 17 होता है और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2,8,7 होता है, तो आउटर मोस्ट शेल में 7 होते हैं, तो ये 7 इलेक्ट्रॉन रिलीज नहीं करेगा। न्यूलैंड के ऑक्टेव लॉ के अकॉर्डिंग ये एक इलेक्ट्रॉन गेन करके 8 इलेक्ट्रॉन बनाएगा। तो यहाँ पर देखिए इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, तो गेन करने के बाद इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2,8,8 हो जाता है और यहाँ पर जितने इलेक्ट्रॉन गेन करेगा उतने ही ऊपर हम शो कर देते हैं। अब चाहे आप सी एल माइनस लिखें या सी एल माइनस वन लिखें, बात एक ही है, ठीक है। तो जितने नंबर्स, यानी कि जितना numbers of electron outermost shell में है उतना ही उसका वैलेंसी कहलाती है, ठीक है। आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे हम, ठीक है, आगे के जो केमिकल फॉर्मूलेज हैं उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। आज की क्लास में बस इतना ही, थैंक यू.